नमस्कार दोस्तों MD Smart Classes YouTube चेनल में एक बार फिर आपका बहुत स्वागत है दोस्तों राजस्तान में कंप्यूटर सिक्षक बरती 2021 को लेकर बड़ी खबर आई है राजस्तान के मुख्य मंत्री स्री एसो गैलो जी ने 10453 पदों पर भरती प्रक्रिया को मंजूरी परदान कर दिया है आज की इस वीडियो में राजस्तान में समीदा के आधार पर होने वाली कंप्यूटर सिक्षक बरती प्रक्रिया की जानकरी लेकर आई है कंप्यूटर सिक्षक बनने के लिए आवशक योगताएं आयूसीमा चैन प्रक्रिया सहलरी और आविदन प्रक्रिया कब से शुरू होगी संपून जानकरी के लिए एक बार ये वीडियो जरूर देखें अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेए ताकि आपको आगे भी लेटेस्ट अपडेट से मिलती रहें दोस्तो राजस्तान के मुख्य मंत्री असोग एलो जिनने इस समंद्ध में 10,453 पदों के सर्जन और इन पर सविंदा आधार पर आविशक ततकाल भरती के लिए स्विक्रती परदान कर दिये और साथी साथ अलग से कैडर बनाने के प्रस्ताव को भी मनजूरी परदान कर मनजूरी पर कर दिये रास्तान में स्विक्रत परदाव में किल से रखी गई है थदा वरिष्ट कंप्यूटर अनुदेश्य के लिए वेतनमान और योग्यता सूचना प्रद्य विवाग में सायक प्रोग्रामर पद के समकक्स रखी है दोस्तों आगे इस वीडियो में बात करेंगे सूचना सायक पद के लिए सायक प्रोग्रामर पद के लिए सैक्षन क्योग्यता क्या रखी गई है दोस्तों यह सूचना विवाग द्वारा जारी राजस्तान कंप्यूटर राजयम अधिनस सेवा नियम गुनिश्य सो बाणवे हैं इसके तहित इसमें आवश्य क्योग्यता हैं और आयू सीमा पूरा प सूचना सायक पद के लिए आवश्य क्योग्यता होगी जो कि बेसिक कम्प्यूटर अनुदेशक पद के लिए काम आएगी तो दोस्तों बेसिक कम्प्यूटर अनुदेशक पद पर चैन होने के लिए सूचना सायक पद के समकष्य योग्यता होनी जरूरी है तो सूचना साय polytechnic डिप्लोमा in computer application और three year dplog in computer science and engineering from a Polytechnic institution reproduction it by the government polytechnic three साल का diploma अगर यह भी नहिए इसके बल अलावा है Computer science डिप्लोमा in computer science computer application में graduate होने चाहिए फिर है graduate of a university established by law in India with O level और higher level certificate course conduct by DOEC के द्वारा O level course या इससे उपर वाला higher level certificate course होना चाहिए फिर है graduate in a university graduate of a university established by law in India with computer operator and programming assistant COPA data preparation and computer software DPCS में graduate होना चाहिए speed of 8008000 की depression per hover on computer in Hindi and English typing दोनों typing होनी चाहिए यह है सूचना सहायक पद के लिए योगेता अब बात करते हैं वरिष्ट कंप्यूटर अनुदेशक पद के लिए योगेता रखी गई है सहायक प्रोग्रामर पद के समकक से अब सहायक प्रोग्रामर पद के लिए आवश्यक के योगेता क्या है तो इसमें है असिस्टेंट प्रोग्रामर के लिए qualification and experience direct recruitment के लिए तो दोस्तों यहां पर है graduate with a computer science or electronics and communication or information technology from a university city फिर दूसरा है three year diploma in computer application from a institution recorded by the government यह graduate from a university established by law in India with a level certificate course conduct by DOEG under the control of department of government in India or two year working experience of a computer operations in a government organization government undertakings public limited या private limited company तो यह दोस्तों यह थी सूसना साइक पद के लिए और साइक प्रोग्रामर पद के लिए आवश्यक योगेता है दोस्तों अब के लिए programmer assistant programmer and informatics assistant programmer सूसना साइक और साइक programmer पद के लिए अधिक्तम आयू सीमा रखी गई है 35 और निउन्तम आयू सीमा रखी गई है 21 यह आयू सीमा गणना होगी जनवरी महा से first day of January महा next following the last day of receipt of applications दोस्तों आयू सीमा यह है निउन्तम पास मार्किंग का प्रावदान रखा गया है क्योंकि निउन्तम पास मार्किंग है दोस्तों minimum qualifying ओर्क के लिए यहांपर दी गई है यहांपर 30 मॉर्किंग उनके लिए रखी गई है दोस्तों अब बात करते हैं वेतनमान की दोस्तों वेतनमान के लिए सुछना शासक्षिक। वेतनमान के लिए है ये प्रस्ताओं के नुसार समिन्दा निउकतिक दोरान basic computer अनुदेशों को पारिस्रमिक की रूपे रूपे 18500 रूपए पर्तिमा वरिष्ट computer अनुदेशों को 23001 500 रूपए और पदोनती पर आने वाले वरिष्ट पारदशीताय साथ योग्य अभेड़त्यों को नियोजित किया जाएगा दोस्तों आउधन प्रक्रिया कब से शुरू होगी इसकी जानकरी के लिए आपको नीचे डिस्ट्रेम सोक्स में लिंक मिल जाएगा आप बहां से जानकरी प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों यह हमारी क्योंकि इसमें नोटिविक्शन में प्रेश नोट में कहा गया है कि पर्तियों की परिक्षाओं के माद्यम से तो दोस्तों शूर्ची बात है एक्जाम भी हो सकता है इसकी डेट भी जल्दी गोसित कर दी जाएगी दोस्तों आपको पता होना चाहिए यह बरती 10453 पदों द्रोंट्र होगी दोस्तों धन्यवाद दोस्तों इस वीडिएयो में इतनी जानकरी आपको यह जानकरी अच्स लिए हो तो वीडियो को ला इक कीजिए अपने दोस्तों साथ इस वीडियो को जादा जादा सेर कीजिए अगर इस बरती से संबन्दित आपके पास कोई सवाल है या कोई डाउड्स हैं तो आप हमें बेज जिजए कमेंट कर सकते हैं कमेंट में पूछ सकते हम आपकी जरूर साहता करेंगे अगर आपने अभी भी हमारे चैनलों को सब्सक्राइब कर लें पास्वे बैल आइकन को प्रेश कर देवे जिस्से हमारे आगे आने वाली लेटेस्ट अपडेटस की नोटिविशन आपको समय पर मिल सके दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद